Hello my dear students, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल ONLINE CHEMISTRY में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट सेवन पी ब्लॉक के तत्व, है ना, पी ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो उसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपकी एनसीईआरटी में भी ये क्वेश्चन है, अमोनिया निर्माण की हेबर विधि। ठीक है, हेबर प्रोसेस के बारे में हम पढ़ेंगे, अमोनिया फॉर्मेशन की हेबर प्रोसेस। ठीक है, वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, आपको अमोनिया निर्माण की हेबर विधि चुटकियों में याद होने वाली है आज। ठीक है, चलिए तो देख लेते हैं सबसे पहले अमोनिया निर्माण की हेबर विधि का सिद्धांत कि किस प्रिंसिपल पर जो अमोनिया है वो बनती है हेबर प्रोसेस के थ्रू। ठीक है, चलिए लिखा है कि जब लोह चूर्ण उत्प्रेरक एवं मोलिब्डेनम उत्प्रेरक वर्धक, है ना, दो चीजें हैं, एक है उत्प्रेरक लोह चूर्ण और दूसरा है उत्प्रेरक वर्धक मोलिब्डेनम। ठीक है, मोलिब्डेनम जो है डी ब्लॉक का एलिमेंट है, आपको पता होगा। तो लोह चूर्ण, लोहा भी क्या है, आयरन भी क्या है, डी ब्लॉक का तत्व है, और मोलिब्डेनम भी डी ब्लॉक का ही तत्व है। तो जब लोह चूर्ण उत्प्रेरक और मोलिब्डेनम उत्प्रेरक वर्धक, उत्प्रेरक वर्धक किसे कहते हैं? देखिए, या तो जो रिएक्शन हो रही है वो फास्ट कर दे, तेजी से कर दे, या फिर किसी अभिक्रिया को धीमा कर दे, धीमी गति से कर दे। ठीक है, तो उसे कहते हैं उत्प्रेरक। अब उत्प्रेरक वर्धक क्या? तो उत्प्रेरक वर्धक का मतलब यह होता है कि जो अपनी उपस्थिति में उत्प्रेरक को और शक्ति प्रदान करता है, उत्साहक भी कहा जाता है, है ना, उत्प्रेरक उत्साहक या उत्प्रेरक वर्धक, है ना। जैसे कि आपको कोई मोटिवेट कर देता है, है ना, जिससे आप क्या करते हैं, बहुत कड़ी मेहनत करते हैं, पढ़ाई करते हैं, है ना, मोटिवेट हो जाते हैं आप। तो ये क्या करेगा, यहाँ पर इस उत्प्रेरक को मोटिवेट करेगा। अपनी लैंग्वेज में अपने हिसाब से अगर हम बोला बोले तो क्या करेगा ये उत्प्रेरक वर्धक, इस उत्प्रेरक को, लोह चूर्ण को क्या कर देगा, और मोटिवेट कर देगा, और मोटिवेट कर देगा, जिससे जो अभिक्रिया है वो तीव्रता से संपन्न हो जाए। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सभी को। अब आगे लिखा है कि उत्प्रेरक वर्धक की उपस्थिति में नाइट्रोजन, है ना, नाइट्रोजन की क्रिया हाइड्रोजन से करते हैं तो अमोनिया NH3 बनती है। अमोनिया का फॉर्मूला क्या है, NH3, है ना। तो अमोनिया बनेगी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की क्रिया करने के बाद में। ठीक, तो रिएक्शन लिखी है N2 plus three H two, है ना, एफी चूर्ण यानी कि आयरन चूर्ण और मोलिब्डेनम यानी कि उत्प्रेरक वर्धक, है ना, मोलिब्डेनम यहाँ पर क्या है, होगा, उत्प्रेरक वर्धक। ठीक है, और आयरन चूर्ण उत्प्रेरक है, मोलिब्डेनम उत्प्रेरक वर्धक है। तो आयरन चूर्ण और मोलिब्डेनम की उपस्थिति में N2 और H2, 3H2 जब रिएक्शन होगी इनमें तो क्या बनेगा, अमोनिया बनेगी 2NH3, है ना, अमोनिया बनेगी। अब हम विधि पढ़ने वाले हैं कि किस प्रकार से अमोनिया का निर्माण होता है हेबर विधि के द्वारा, है ना। तो वो प्रोसेस क्या है, विधि क्या है, उसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे।
लिखा है कि एक आयतन नाइट्रोजन, ध्यान दीजिएगा, एक आयतन नाइट्रोजन व तीन आयतन हाइड्रोजन संयोग करके या अभिक्रिया करके NH3 बनाती है, अमोनिया बनाती है, है ना। एक आयतन नाइट्रोजन और तीन आयतन हाइड्रोजन होना चाहिए, ठीक है। तो एक आयतन नाइट्रोजन और तीन आयतन हाइड्रोजन आपस में जब रिएक्शन करेगी, संयोग करेगी, अभिक्रिया करेगी तो अमोनिया बनेगा। अब नाइट्रोजन व हाइड्रोजन को लगभग 200 एटीएम पर, है ना, लगभग 200 वायुमंडलीय दाब, एटीएम का मतलब वायुमंडलीय दाब, तो लगभग 200 एटीएम पर उत्प्रेरक कक्ष में प्रवाहित करते हैं। यहाँ पर डायग्राम में भी देखिए, ये जो है उत्प्रेरक कक्ष है, है ना, ये जो बॉक्स बना हुआ है ये क्या है, उत्प्रेरक कक्ष है। तो इसमें प्रवाहित करते हैं एक आयतन नाइट्रोजन और तीन आयतन हाइड्रोजन को, है ना। यहाँ पर जो पंप है इसके थ्रू इसको कंप्रेस किया, दबाया, तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन इस उत्प्रेरक कक्ष में पहुंच जाती है। अब यहाँ पर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन आपस में रिएक्शन करेगी और अमोनिया बनेगा, है ना। यहाँ पर क्या होता है, आगे लिखा है कि जहाँ लोह चूर्ण उत्प्रेरक और मोलिब्डेनम उत्प्रेरक वर्धक का कार्य करता है। इस उत्प्रेरक कक्ष में लोह चूर्ण जो है ये उत्प्रेरक वर्धक, सॉरी उत्प्रेरक और मोलिब्डेनम जो है ये उत्प्रेरक वर्धक का कार्य करता है। इस कक्ष का ताप साढ़े चार सौ डिग्री सेंटीग्रेड से 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है, है ना। लिखा है यहाँ पे कि जो इस कक्ष का तापमान है वो साढ़े चार सौ डिग्री से 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। अब इस कक्ष से निकलने वाली गैसों में 10 से 15% तक अमोनिया रहती है। यहाँ पर सभी के सभी अमोनिया नहीं बन जाएगी। इस उत्प्रेरक कक्ष में यहाँ से जैसे ही पंप से दबाकर इस उत्प्रेरक कक्ष में पहुँचाया नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को, तो पूरी तरह से अमोनिया 100% अमोनिया नहीं बन जाएगी, है ना। यहाँ पर सिर्फ 10 से 15% तक ही अमोनिया बनती है, ठीक। अब आगे लिखा है कि जिसे संघनित्र में संघनित्र के द्वारा ठंडा करके अलग कर लेते हैं, है ना। इस उत्प्रेरक कक्ष में जो अमोनिया और नाइट्रोजन और हाइड्रोजन जो भी गैसें हैं वो वापस से कहाँ पर जाएगी, इस संघनित्र में जाएगी। और संघनित्र में जाने के बाद जो अमोनिया है, यहाँ पर देखिए ये अमोनिया जो है ये संघनित्र में जाकर ठंडा करने पर द्रव अमोनिया में परिवर्तित हो जाएगी और यहाँ से फिर इसको निकाल लेंगे, ठीक है। अब नाइट्रो जो अमोनिया है वो तो निकल गई, लेकिन नाइट्रोजन और हाइड्रोजन ये गैसें और बची हुई रहती है, तो इसे वापस से इस पंप से दबाकर कहाँ भेजा जाता है, उत्प्रेरक कक्ष में भेजा जाता है। देखिए आगे यही लिखा है कि शेष गैसों को पुनः पंप के द्वारा, है ना, ये जो पंप है इसके थ्रू क्या करते हैं, वापस से उत्प्रेरक कक्ष में लाया जाता है। देखिए डायरेक्शन देखिए आप, एरो मैंने बनाए हैं, है ना। तो पंप के द्वारा उत्प्रेरक कक्ष में पहुंचा दिया जाता है और वापस से फिर यहाँ पर रिएक्शन होगी, फिर अमोनिया इस संघनित्र में आकर ठंडा होकर द्रव अमोनिया में बदल जाएगी। तो इस तरह से ये प्रोसेस चलती रहती है। ठीक है, तो क्लियर हो गया। जो एरो है उसको ध्यान से देखिए आप, यहाँ पर जो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है इसको पंप से दबाया, फिर एरो मैंने इधर बनाया है ना, तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन इधर जा रही है, फिर यहाँ से इस उत्प्रेरक कक्ष में आ रही है, देखिए एरो है ना, तो उत्प्रेरक कक्ष में आने के बाद में फिर से नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और अमोनिया जो 10 से 10 से 15 प्रतिशत तक अमोनिया बनती है उसे वापस से संघनित्र में भेजा जाता है, जहाँ पर ठंडा हो जाती है संघनित्र में भेजने पर, और ठंडा होने के बाद में द्रव अमोनिया में परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, ये क्या है, यहाँ पर अमोनिया है, एन एच थ्री है। ठीक, तो I think Haber process, ammonia formation की हेबर प्रोसेस, अमोनिया निर्माण की हेबर विधि आपको बेहतरीन तरीके से डायग्राम के थ्रू क्लियर हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं और वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।